प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार 30 माई की शाम प्रसिद्ध विवेकानंद रॉक मेमोरियल में 45 घंटे तक चलने वाली अपनी ध्यान साधना शुरू की निकटवर्ती तिरुवनपुरम में हेलिकोप्टर से पहुचने के बाद प्रधान मंत्री मोदी ने भगवती अमन मंदर में पूजा की और नौका सेवा के जरिये रॉक मेमोरियल पहुचे और ध्यान साधना शुरू की प्रधार मंत्री की ध्यान साधना एक जून तक चली की पूजारियों ने विसेश आर्थी की और फिर उन्हें मंदर का प्रशाद दिया जिसमें एक शॉल और मंदिर के देवता के फ्रेम युक्त तस्वीर शामिल थी बाद में वहराज सरकार के जहाज रानी निगम की ओर से संचालित नौका सिवा के जड़िये रोग मेमोरियल पहुचे और ध्यान मंडप में ध्यान लगाना शुरू किया यह पियमोदी की नीजी यात्रा है यह के अन्ना मलाई ने इसकी जानकारी दी है ध्यान लगाना शुरू करने से पहले पियमोदी कुछ देर के लिए मंडप की ओर जाने वाले जीडियों पर खड़े रहे प्रधान मंत्री एक जून को अपने रवानगी से पहले समारक के पास तमिल कवे तिरू वल्लुवर की प्रतिमा को देखने के लिए जा सकते है भारतिय जुनता पाटी ने तमिल लड़ो एकाय के अध्यक्ष के अना मलाई ने शिव गंगा में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी की इस यात्रा को पूरी तरह से नीजी यात्रा बताया उन्होंने कहा यह प्रधान मंत्री की नीजी यात्रा है उन्होंने कहा कि यही कारण कि उनकी पाटी के नेताओं और कारेकरताओं ने इस कारेकर में भाग नहीं लिया जहां एक ओर ठान्थाई पेरियार दविद्र कसगम सहित अन्य संगट्नों ने मदुरई में मोदी के विरोध में काले जण्डे दिखा तो वहीं दूसरी हो, सोशल मीडिया मंच, एक्स पर लोगों ने गो बैक मोधी का भी बात सामनी आ रहा है वहीं पीएम मोधी की एक कारिक्रम को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गया है आपको बता दे कि एक जून को लोगसवा चुनाव की सातवी और अंतिम चरण का मतदान की मदे नज़र उनकी ध्यान कारिक्रम की प्रसारन का राजनितिक विरोध किया जा सकता है पीएम मोधी के इस कारिक्रम की मदे नज़र कड़ी सुरक्षा सहित सभी इंतजाम पूरे कर लिए गया है प्रख्यात हिंदू संत विवीका नंद की नाम पर बना यह समारक समुंद्र की मध्य में स्थित है यह पहली बार प्रधान मंत्री इस समारक पर ठहरेंगे यह समारक स्वामे विवेका नंद की स्रधांजली स्वरू बनाया गया है प्रधान मंत्री ने 2019 की लोकसभा चुनाव में प्रचार समापत होने के बाद केदारनात गोफा में भी इसी तरह ध्यान लगाया था पिये मोदी की यात्रा से पहले सुरक्षा बढ़ा दी गई है। उनके प्रवास के दोरान 2000 पुलिस कर्मी तैनात रहेंगे। इसके साथ ही भारतिय तट रक्षक बल और भारतिय नौसेना भी कड़ी निगरानी रखेंगे। पिये मोदी की साधना 45 घंटे तक चलेगी। इस 45 घंटे की कठोड ध्यान में ना तो वो अन ग्रहन करेंगे ना ही किसी से बात करेंगे। कठोड साधना में प्रधान मंत्री जरुवत पढ़ने पर केवल नीमबो पानी का सेवन करेंगी। वस सिर्फ तरल आहार ही लेने वाल और साधना समाप्थ होगी। इस तरह की तमाम जानकारियों से रूबरू होने के लिए पंजाब की स्री.com को लाइक, शियर, सब्सक्राइब करना ना भूली। धन्यवाद।